हे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राहूल और आप सभी का स्वागत है राहूल टेक में दोस्तो आज की वीडियो में हम करने जा रहे है कैनन के एक प्राइम लेंस की अन्बोक्सिंग और रिव्यू जो हमें पढ़ गया है काफी सस्ते में यह हमें पढ़ गया है 6,750 रुपे में तो यह काफी सस्ता प्राइज है इससे कम आपको कभी साइद मिल नहीं पाएगा जो इसका ओर प्राइज है वह 8,000 और 7,999 के आसपरस रहता है तो अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं इसका लि वीडियो में हम इसकी photo sample और video sample भी दिखा देंगे आपको इस video में भी मैंने कुछ इसके video sample दिखाए है चले दोस्तों शुरू करते है इस video को और इसकी करते है unboxing तो दोस्तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग में यह आता है आप देख सकते हैं एक चीज़ बता दूँ दोस्तो आपको Amazon की सर्विस काफी अच्छी है काफी अच्छी पैकेजिंग और काफी सेफली यह बहुत सारे प्रोडेक्ट को भेजते हैं तो मुझे काफी अच्छी लगी इसकी पैकिंग और सेफटी तो इसके लिए इनको पूरे नमबर दे जाते हैं चलि दोस्तो आपको दिखा जिता हूँ पूरी तरह सील पैक है पैकेट और इसको जल्दी से हम खोल लेते हैं और इसमें से अपने लेंस को बाहर लिकालते हैं दोस्तो यह है Canon का EF 50 mm F 1.8 STM Lens जिसकी कीमत है 8000 बट आपको कई बार यह offer भी मिल जाता है सस्ते में तो अगर आपको इस सस्ते मिल जाता है तो जरूर ले लिजे जैसे मैंने DSLR लिया था तो मेरे पास kit lens था तो kit lens से कुछ इतना अच्छा मज़ा नहीं आता है रिव्यू करने में हम product कर रिव्यू करते हैं तो वो इस तरह की चीज़े नहीं मिल पाती है जो हमें एक prime lens से जो quality जो brightness और जो quality मिल पाती है तो इसलिए मैंने भी यह prime lens ले लिया और मुझे काफी सस्ते में पढ़ा है मैं आपको बता दू भिर से 6750 रुपे में तो दोस्तों कुछ इस तरह की packaging में आता है काफी safely आता है हमारे पास और आप देख सकते हैं यहां पर लिखा है Canon और इसके कुछ बार गोड दिये गए हैं यहां पर लिखा है Canon और इसकी साइड में देखते हैं साइड में क्या लिखा है यहां पर लिखा है EF 50 mm F 1.8 STM lens चलिए दोस्तों बोक्स को अब खोलते हैं और बहार लिकालत हैं इसको और अपने lens को चेक करते हैं lens के साथ हमें क्या मिलता है दोस्तों आपको एक सिर्फ दादु सायद इसकी हमें एक साल की warranty मिलती है इसके साथ तो जल्दी से उपन करते हैं और देखते हैं हमें इसके अंदर क्या क्या मिलता है तो दोस्तों हमने कर लिया उपन सबसे पहले हमें देखने को मिलता है वरंटी कार्ड और एक यूजर मैंवल गाइड जिसके जरी आप इसको पढ़ सकते हैं कैसे यूज करना है और यह सब लिखा गया है हिंदी में तो नहीं है मेरे रिखाल से इंगलिस और चाइनीज लेंगवेज में है यह तो इसको रखते हैं साइड में अपने लेंस को लिकालते हैं बाहर तो दोस्तो ये है हमारा lens prime lens canon 50 mm का काफी अच्छी packaging में ये भेज़ा है दो पन्नियों में pack है इसको बाहर लिकालते हैं और आपको दिखाते है हमारे lens को तो दोस्तो ये है हमारा lens आप देख सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं autofocus और manual focus का भी option दिया गया है काफी छोटा सा lens है बट इसकी power और जो इसकी quality है वो काफी दमदार है जो बड़े-बड़े महंगे lens आते हैं उस तरह की quality है बट अगर आपको सस्ते में कुछ चीज मिल रही है और सेम चीज मिल रही है तो ले लेनना चाहिए अगर आपका budget कम है 7-8000 रुपे में तो यह सबसे अच्छा lens आप देख सकते हैं इसकी build quality काफी अच्छी है यह steel से बनाया गया है steel यह लोहे से जो भी बनाया गया है तो STM lens है कोई दिक्कत भी आएगी तूटेगा नहीं जल्दी से और इसके lens काफी अच्छे है तो मुझे तो काफी अच्छा लगा आप नीचे कमेंट करके बताएगा आपको कैसा लगा है यह lens तो इस वीडियो में इतना ही और अगली वीडियो में आपको बताऊँगा कैसे इसको यूज करना है और दोस्तों देखिए आप कितना अच्छा लगता है प्यारे lens है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आप वीडियो के एंड में देख सकते हैं वीडियो कॉलिटी मैं इसकी डाली है तो आप नीचे कमेंट करके बताईएगा कि आपको कैसा लगा lens अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के बाद दो वीडियो ओर आएंगी वो है Canon के 50mm prime lens से आप देख सकते हैं कितनी अच्छी quality है इतनी ज़्यादा light भी नहीं है फिर भी ये light को काफी अच्छी तरह से लेता है और आप पीछे background देख सकते हैं कितना blur हो रखा है तो phone भी एकदम बिल्कुल अलग ही दिख रहा है और पीछे का background अलग है तो वीडियो को देखने के लिए बहुत भुत धन्यवाद आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी Thank you very much Love you all